आज हम बात करेंगे ayurveda में मौजूद उन उपायों की जिनसे आप अपने बढ़े हुए creatinine level को रिड्यूस कर सकते हैं। दरअसल creatinine हमारी बॉडी में मौजूद एक waste product होता है जो किडनी में आई खराबी या protein के ज़्यादा सेवन करने से ब्लड में इंक्रीज होने लगता है, जिससे हमारी किडनी धीरे-धीरे डैमेज होने लगती है। लेकिन ayurveda में कई ऐसे उपाय मौजूद हैं जिनसे आप अपने बढ़े हुए creatinine level को रिड्यूस कर सकते हैं और किडनी की समस्या से बचे रह सकते हैं। तो चलिए एक एक कर कर हम इन उपायों के बारे में जान लेते हैं और आपके बढ़े हुए creatinine level को कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे आता है मुनक्का। अगर आप अपने बढ़े हुए creatinine level को रिड्यूस करना चाहते हैं तो उसके लिए मुनक्के के पानी का सेवन कर सकते हैं। आप मुनक्के को रात भर के लिए पानी में भिगोकर छोड़ दें और सुबह उठते ही उस पानी का सेवन करना है। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में आपका creatinine level रिड्यूस हो सकता है और आप अपनी समस्या से राहत पा सकते हैं। Creatinine level को रिड्यूस करने के लिए दूसरे आयुर्वेदिक नुस्खे की बात की जाए तो इसके लिए आप कॉर्न सिल्क यानी कि भुट्टे के बाल का प्रयोग कर सकते हैं। कॉर्न सिल्क में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी और नेचुरल डायरेटिक जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपके बढ़े हुए creatinine को यूरिन के रास्ते बाहर निकालने में मदद करते हैं। कॉर्न सिल्क का प्रयोग करने के लिए आप एक कप गर्म पानी में दो चम्मच कॉर्न सिल्क को डाल दें और फिर 10 मिनट बाद उस पानी को पी लें। ऐसा करके आप अपना creatinine level आसानी से कम कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं तीसरे उपाय की ओर। Creatinine level को कम करने के लिए आपको नमक के सेवन पर भी बहुत ध्यान देना होगा। आमतौर पर हम जिस नमक को अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं उससे हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो सकता है, जिससे हमारा creatinine level बढ़ने का खतरा बना रहता है। इसलिए creatinine level को कम करने के लिए आपको सफेद नमक की जगह सेंधा नमक का प्रयोग करना होगा। इसके अलावा आप अपने creatinine level को कम करने के लिए कैमोमाइल टी का भी सेवन कर सकते हैं और इसके सेवन से अपने बढ़े हुए creatinine level को आसानी से कम कर सकते हैं। साथ ही इसका सेवन आपको डायबिटीज की समस्या से भी छुटकारा दिला सकता है। तो ये है ayurveda में मौजूद वो नुस्खे जिसकी मदद से आप अपने बढ़े हुए creatinine level को आसानी से कम कर सकते हैं। तो यदि आप high creatinine level की समस्या से परेशान हैं तो हमारे द्वारा बताए गए टिप्स को डॉक्टर की सलाह से अपने रोजाना के जीवन में शामिल करें। और यदि high creatinine की वजह से पहले से ही किसी की किडनी खराब हो चुकी है तो इन चीज़ों का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। अगर आप भी किडनी से रिलेटेड या फिर किसी अन्य समस्या से परेशान हैं तो हमारे आयुर्वेदिक हॉस्पिटल कर्मा ayurveda से संपर्क कर सकते हैं। कर्मा ayurveda ने अब तक डेढ़ लाख से भी अधिक मरीजों को ठीक किया है और आज वे बिना किसी परेशानी के अपना जीवन जी रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।